तो दोस्तों, नाश्ता बनाना हो कुछ चटपटा और खाना हो हेल्दी तो इस नए तरीके से इस नाश्ते को बना लीजिएगा। घर की चीज़ों से बहुत ही चटपटा bache Hue Aate ka nashta है। तो दोस्तों, देर किस बात की, शुरू करते हैं इस चटपटी सी रेसिपी को। नमस्कार दोस्तों, MamtakiRasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ bache Hue Aate का healthy nashta. तो यहाँ पे देखिए, ये बचा हुआ आटा है। आप चाहे तो ताजे आटे को गूंथ के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। ये देखिए, ये रखा हुआ आटा इसी से बनाएंगे इस नाश्ते को। और यहाँ पे मैंने लिया है चना दाल, तो ये हाफ कप से भी कम है, और ये है sabut mung. दोनों चीजों को मैंने ले लिया है और अब इसे मिक्सर जार में डाल देंगे। तो दोस्तों, चना दाल और मूंग को मैंने रात में ही भिगा दिया था और मूंग तो थोड़ी बहुत अंकुरित भी हो चुकी है। ये नाश्ता बहुत ही प्रोटीन से युक्त है। उसके बाद हमने थोड़ा सा जीरा डाला है दोनों तरह की दालों को डालने के बाद, और इसके बाद हम डालेंगे अदरक और हरी मिर्च, और अब डाल देंगे थोड़ा सा लहसुन। तो दोस्तों, इस तरीके से ये नाश्ता बहुत ही चटपटा बनता है। इसे पीस लेंगे। पानी की जरूरत होगी तो एक से दो चम्मच पानी का यूज करेंगे। यहाँ पे मैंने एक से दो चम्मच पानी डाला है छोटे चम्मच से, और ये एकदम इस तरीके से पीस के तैयार हो गया है। थोड़ा दरदरा भी पीसेगा तो चलेगा, बहुत ज्यादा बारीक करने की भी जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे अब हम इसे दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सारा जो बेटर है हमने निकाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए डालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देती हूँ। और यहाँ पे हमने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है क्योंकि मैंने हरी मिर्च तीखेपन के लिए डाली थी। अब थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग जरूर डालिएगा, ये दालों की रेसिपी है, हींग से ये डाइजेस्ट भी आसानी से होती है और खाने में भी टेस्टी लगती है। साबुत दरदरी कुटी हुई धनिया मैंने डाल दी है। थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाला है खट्टे के लिए। आप आमचूर पाउडर के जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं। नमक डाल दिया है और अब डाल देंगे हम हरा धनिया। और अब इन सारी चीजों को दोस्तों बहुत अच्छे से इस तरीके से मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये बैटर हमने एकदम मिला के तैयार कर लिया है। ये देखिए, बैटर भी तैयार है। तो चलिए चलते हैं आटे की तरफ। और यहाँ पे हमारा जो आटा है, इस तरीके से दो लोइयां हम कट करेंगे बड़े-बड़े साइज की। ये देखिए, मोटी-मोटी दो लोइयां हमने कट कर ली हैं। आपको जितना बनाना हो इस हिसाब से आटा लीजिएगा। और इस तरीके से मैंने डो बना लिया है। ये देखिए, लोइयां बना के हम कर लेंगे तैयार और रख देते हैं यहाँ पे। और चलिए अब एक लोई उठाते हैं और इसे बेलते हैं। थोड़ा सा हम लगाएंगे गेहूं का सूखा आटा ताकि ये जो चॉपिंग बोर्ड है इस पे चपके ना। ये देखिए, इस तरीके से थोड़ा सा लगा लेंगे और बस इसे बेल देंगे। बहुत ज्यादा दोस्तों पतला भी नहीं करना है और बहुत मोटा भी आपको नहीं रखना है। बस इस तरीके से धीरे-धीरे बेलिएगा। बहुत मोटा रख देंगे तो नाश्ता कच्चा रहने का डर रहता है और बहुत ज्यादा पतला रखेंगे तो नाश्ता फट जाएगा। इस तरीके से मीडियम बेलिएगा आप।
जैसे हम चपाती बेलते हैं उससे थोड़ा सा मोटा रखिएगा। तो आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से मैंने इसे बेल लिया है बड़े साइज में। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, जो बैटर है इस पे अच्छे से अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो इस प्रोसेस को हाथों से कर सकते हैं, पर चम्मच से भी बहुत अच्छे से हो जाता है। तो ये देखिए, मैं इस तरीके से अच्छे से इसे चारों तरफ अप्लाई करूंगी। बस ये सामने का जो किनारे का हिस्सा है उसे छोड़ दूंगी ताकि इसे चपकाने में आसानी हो। और ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सारा जो बैटर था हमने अच्छे से लगा लिया है। अब ये दोनों साइडों से हल्का हल्का इस तरीके से फोल्ड कर देंगे ताकि हमारी जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। ये देखिए, इस तरीके से हमने कर दिया है फोल्ड हल्के हाथों से। और दोस्तों बता दूं कि जो हमने आटा लिया है उसमें पहले से ही नमक डला हुआ था। अगर आपके पास जो आटा है नमक नहीं है तो थोड़ा सा नमक डाल के उसे अच्छे से गूंथ लीजिएगा। और ये देखिए, एकदम आराम से इस तरीके से सेट करते हुए मैं इसे फोल्ड करते जा रही हूँ। ये देखिए, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे कर दिया हमने फोल्ड और ये साइड का हिस्सा भी इस तरीके से चपका देंगे। ये देखिए, मैंने चपका दिया है। और अब इसे हम अलग प्लेट में रख देंगे दोस्तों। और दोस्तों सेम प्रोसेस से हमें दूसरा नाश्ता भी बना के इसी तरीके से तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, इसे रख दिया है हमने अलग प्लेट में। और चलिए अब बना लेते हैं दूसरा नाश्ता। तो ये देखिए, दूसरा भी हमने बना के तैयार कर लिया। और बचे हुए आटे का और इतना प्रोटीन युक्त हेल्दी नाश्ता हमने बना के कर लिया है तैयार। और अब इस तरह की एक जाली लेंगे, उस पर हम लगा लेंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि ये नाश्ता हमारा चपके नहीं। एक तरफ मैंने गैस पे दो गिलास पानी कढ़ाई में डाल के रखा हुआ है और वो पानी एकदम से गर्म हो रहा है। तो चलिए इस नाश्ते को हम वहाँ पे लगा लेते हैं। ये देखिए, ये नाश्ता अच्छे से हमने इसमें कर दिया है सेट। ये देखिए, आपके पास स्टीमर हो तो उसका भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पानी बहुत अच्छे से उबल रहा है तो मैं इस नाश्ते को इस पे रख दूंगी। और दोस्तों इसे रखने के बाद हम 15 मिनट तक इसे ढक के इसी तरीके से पकाएंगे। तो दोस्तों 15 मिनट के बाद हम देख लेते हैं, आप देख पा रहे होंगे इसका कलर भी चेंज हो चुका है और नाश्ता इस तरीके से पक के तैयार हो गया है। तो इसे उतार के हम इसे ठंडा होने देंगे। तो लगभग 10 से 15 मिनट हमने ठंडा होने दिया है और उसके बाद देखिए आराम से छोड़ देता है इस थाली को, यानी जाली वाली जो प्लेट है इसे छोड़ देता है, क्योंकि हमने इसे पहले से ग्रीस कर रखा है। अब इस साइड के हिस्से को हम इस तरीके से निकाल लेंगे जो मोटा है थोड़ा, और फिर उसके बाद इस तरीके से आधे आधे इंच की दूरी पे हम कट लगाएंगे। आप चाहें तो इसे चौड़ा भी कट कर सकते हैं, पतला भी कट कर सकते हैं, जिस तरीके से आप इसे कट करना चाहें कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस तरीके से कट किया है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। ये देखिए, बस इसी प्रोसेस से हम सारे नाश्ते को कर लेंगे कट करके तैयार। और ये देखिए साइडों का हिस्सा हमने निकाला है, इसमें भी स्टफिंग बहुत अच्छे से भरी हुई है।
और यहाँ पे हमने दोस्तों कट कर लिया है, तो आपको मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ। ये देखिए सारे नाश्ते को कट करके कर लिया है तैयार। आप इसे चाहें तो एकदम ऐसे ही खा सकते हैं, बिना एक बूंद तेल के नाश्ता है, आप इसी तरीके से खा सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चटनी लीजिए या फिर चटनी नहीं भी है तो उसके बिना भी आप खा सकते हैं। नहीं आप थोड़ा सा चटपटा बनाना चाहते हैं तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई लेते हैं, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल, बस एक ही चम्मच डालिएगा, बहुत ज़्यादा तेल की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। और उसमें डाल लेंगे थोड़ा सा साबुत सरसों के दाने, उसके बाद थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और थोड़ी सी ही हींग डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं ताकि ये नाश्ता ऊपर से थोड़ा सा चटपटा लगे। चाट मसाला या अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हींग डाल दिया है। और अब जैसे ही हमारा तड़का चटकने लगेगा तो सारे नाश्ते को एक एक करके हम इसमें रख देंगे। तो पहले मैंने तेल को अच्छे से फैला लिया है पूरे फ्राइंग पैन में और ये देखिए नाश्ते को इस तरीके से रखेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा, नहीं तो ये नाश्ता जल सकता है। इस तरीके से सारे नाश्ते को हम अच्छे से लगा देंगे। आप चाहें तो इस नाश्ते को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर डीप फ्राई दोस्तों सेहत के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए मैं सजेस्ट करूंगी आप इसी तरीके से फ्राई करिएगा और इस नाश्ते का आनंद लीजिएगा। सेहत से भरपूर नाश्ता है और झटपट बन के तैयार हो जाता है। आप कुछ नया खाना चाहते हैं तो इस नाश्ते को जरूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आने वाला है ये नाश्ता। और अब देखिए एक तरफ जैसे ही ये नाश्ता पक जाएगा तो मैं इसे इस तरीके से पलट दूंगी। ये देखिए फटाफट मैंने सारे नाश्ते को इसी तरीके से पलट लिया है, आप देख पा रहे होंगे। इस तरीके से पलटने के बाद हम दूसरे साइड से भी इस नाश्ते को थोड़ी देर तक इसी तरीके से पकने देंगे। इस तरीके से हिला लेंगे। और ये देखिए नाश्ता पक के तैयार है। गैस की फ्लेम को बंद करूंगी, गर्मा गर्म इस नाश्ते को करते हैं सर्व। तो ये देखिए मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मैंने इस नाश्ते को टोमेटो केचप और धनिए की चटनी के साथ सर्व किया है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि जब भी रेसिपी डालूं आप देख पाएँ। मिलते हैं एक नए दिन और नई रेसिपी के साथ। Bye bye.